टाटा सम्हू भारत की सबसे बड़ी उत्पादन कमपनी है। टाटा सम्हू के पैतालिस देशों में कार्याले हैं, 156 देशों में टाटा सम्हू अपनी सेवाएं देता है। तो ऐसे में आईए जानते हैं टाटा सम्हू की कमपनियों के बारे में। टाटा सम्हू की कमपनीज, सूचन प्रादिगी के अंदर टाटा कंसल्टेंसी सर्वेसेज, टाटा एक्सी, टाटा डिजिटल, टाटा टेक्नोलोजीज, टाटा स्टील, ऑटो मोबाइल में, टाटा मोटर्स, जगवार, लैंड रोवर, टाटा ओटो कम सिस्टम, उपभोगत वंटो और खुदरा के अन्दर, टाटा केमिकल्स, टाटा कंस्यूमर प्रॉट्ट्ट्स, टाइटन कंपनी,ardon्तास, टाटा, वोल्टास, इन्फिनितीरेटेज, ट्रенд, इंफ्रस्ट्रक्टर में, टाटा पावर, टाटा बेंदोंसींजिनियर्स, टाटा ड्रीलेस, टाटा ह Tata SIA Airlines, Air India, Telecom or Media, Tata Communications, Tata Play, Tata Teleservices, Dhyapar or Nivesh, Tata International, Tata Industries, Tata Investment Corporation, Tata Utpad or Brand, Big Basket, Tata New, Tata Tea, Tetley, Atto Clock Coffee, Tata Coffee Ground, Himalayan Natural Mineral Water, Tata Copper Plus, Tata Glucoplus, Tata Namak, Tata Shampoo and Tata Soulful. Tata Group को बुलंदियों पर पहुचाने वाले रतन Tata ने Tata Suns के चुएर्मेन के रूप में मार्च 1991 से दिसंबर 2012 तक नेतरत्व किया. विदेश से पढ़ाई पूरी करने के बाद वह पहली बार Tata Sunhu की कमपनी, Tata Industries में बतोर असिस्टेंट शामिल हुए थे. इसके बाद उन्होंने कुछ महीनों तक जमशेदपुर में Tata के प्लांट में ट्रेनिंग पूरी करने के साथ ही, उन्होंने अपनी जिम्मदारियों को संभालना शुरू कर दिया था. रतन टाटा ने घर की किचन में इस्तमाल होने वाले नमक से लेकर आसमान में ओरने वाले हवाई जाहजों तक पर राज किया. बिजनस सेक्टर में नई किर्थिमान इस्थापित करके उन्होंने Tata Sunhu को उचाईयों तक पहुँचाया. देश में से कई काम हैं जने पहली बार Tata Company ने किया, फिर चाहे वो स्टील प्रांट के शुरू हातों या फिर एयरलाइन्स की. बिजनस सेक्टर में नई किर्थिमान इस्थापित कर Tata Sunhu को बुलंदियों तक पहुँचाया.